Hello everyone, welcome to examdost my dear students. मैं अगेन आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एक और जॉब नोटिफिकेशन, और ये जॉब नोटिफिकेशन है bharat electronics limited में। लेकिन ध्यान रखना है इस बात का कि हमारे examdost के प्लेटफॉर्म पर, चैनल पर आपको एक और bharat electronics limited का एट प्रेजेंट बनाया हुआ वीडियो दिख रहा होगा, लेकिन आपको डिफरेंस देखना है कि उसमें जो डेट होगी वो डिफरेंट होगी। ये 20/11/2024 को नोटिफाई किया गया है bharat electronics limited के थ्रू, और वो 12/11/2024 वाला है, मतलब डेट में डिफरेंस है और एडवर्टाइजमेंट नंबर भी डिफरेंट है। तो वो अलग रिक्रूटमेंट था जिसमें सीनियर इंजीनियर और डिप्टी इंजीनियर के लिए वैकेंसीज थी फॉर फिक्स्ड टर्म के लिए 5 इयर्स के लिए, और ये भी आपकी जो वैकेंसी है bharat electronics limited में, ये भी आपकी फिक्स्ड टर्म और फिक्स्ड पीरियड के लिए है, वो भी 5 साल के लिए, और एक्सटेंडेबल है, है ना, एक्स, एक्सटेंडेबल है अप टू 2 ईयर्स। आप यहां पर देखें, आपको उसके केस में तो आपको देखो सीनियर इंजीनियर वाले पोस्ट में एक रिलेवेंट एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट थी, डिप्टी इंजीनियर में आपको रिलेवेंट एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट नहीं थी, बस जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके पास गिवन थी। यहाँ पर आपके लिए एक तरीके से फ्रेशर्स के लिए यहाँ पर आपको कोई एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट एट प्रेजेंट नहीं है। जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पर fixed tenure basis, fixed tenure engineer electronics में 48, लेकिन अलग अलग कॉम्प्लेक्स के लिए, बैंगलोर कॉम्प्लेक्स के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स में 48, मैकेनिकल में 52, कंप्यूटर साइंस में 75, इलेक्ट्रिकल के लिए 2 वैकेंसीज हैं। लेकिन अगर आप बात करें जो अंबाला और कॉमा जोधपुर एंड भटिंडा की बात करें, वहां पर इलेक्ट्रॉनिक्स में 3 है, इलेक्ट्रॉनिक्स में 24 है मुंबई एंड विजाग में, कंप्यूटर साइंस में 10 है Vizag and Delhi and Indore, and electronics में 10 है आपकी गाजियाबाद में, कंप्यूटर साइंस में 5 है गाजियाबाद में। तो मतलब यह है कि अगर कोई इलेक्ट्रॉनिक्स का कैंडिडेट है सपोज, और वो जहां चाहता है गाजियाबाद में कंफर्टेबल है वो, और मान लो गाजियाबाद के निवासी है, तो वो इस पोस्ट के लिए थ्रू जाए तो वो गाजियाबाद को प्रेफरेंस दे। अगर मान लो कोई बैंगलोर में ही रहता है तो वो भैया किसको प्रेफरेंस दे दे, बैंगलोर कॉम्प्लेक्स को। कोई अंबाला, जोधपुर या भटिंडा में है तो वो इलेक्ट्रॉनिक्स वाली इस वैकेंसीज को दे दे। कोई मुंबई में या विजाग में रहता है तो वो इस वाली वैकेंसीज को देगा। तो इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए कितनी वैकेंसीज हो गई, ठीक है। भले आपको लग रहा होगा ये सर फाइव, फाइव ईयर्स के लिए ही है सर ये नोटिफिकेशन। देखो आप इसके बारे में बताऊं ना, मैंने उस नोटिफिकेशन में भी बताया, इसमें भी बताया। जब आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे होते हैं ना, तो आप ध्यान रखिए ऑर्गेनाइजेशन में जब कोई, कोई कैंडिडेट वर्क कर रहा होता है तो उस ऑर्गेनाइजेशन का जो उसका एक्सपीरियंस है वो लेटर ऑन उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, बहुत ज़्यादा काम आता है। सपोज किसी इंजीनियर्स की अभी जस्ट फाइनल ईयर में है मान लो, और फाइनल ईयर के बाद मान लो इसको अप्लाई करता है, उसके इसमें होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं।
अब क्या होगा, जब उसका रिक्रूटमेंट हो गया और दो साल हो गए यहाँ पर काम करते करते, मान लो उसने BEL की एक परमानेंट वाली जॉब आई, उसमें अप्लाई किया और वहां पर वो इंटरव्यू में पहुंच गया, तो वहां पर इसका बेनिफिट मिलेगा क्योंकि उसके पास रिलेवेंट एक्सपीरियंस पहले से ही होगा। तो इस बात का ध्यान रखें कि आप जब ऐसे ऑर्गेनाइजेशन में पहले से ही काम कर रहे होते हैं, तो सपोज आप अपनी प्रिपरेशन के मोड में हैं, प्रिपरेशन की जर्नी में चल रहे हो, आपको रिक्वायरमेंट है मनी की, आपको लगता है कि अरे मेरा एक साल हो गया, मैंने ड्रॉप ले लिया, इन that case आप ऐसे ऑर्गेनाइजेशन में जाके काम कर सकते हैं। अब आप ईसीईसी की जोड़ लें 48 प्लस यहाँ पर फिर 3, फिर 24, फिर यहाँ पर 10, तो काफ़ी अच्छी वैकेंसीज आप लोगों के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए हो जाती हैं। ठीक है, चलो मैं आगे बढ़ता हूँ इसमें। तो यहाँ पर अपर एज लिमिट जो है अनरिजर्व के लिए वो 28 ईयर है, बाकी अदर बैक बैकवर्ड क्लासेस को 3 इयर्स की, शेड्यूल कास्ट को 5 इयर्स की, and personal with benchmark disability है, है ना, मिनिमम 40% जिनके पास डिसेबिलिटी है उनको 10 इयर्स की आपको रिलैक्सेशन गिवन किया गया। ठीक है, अब यहाँ पर देखो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है बीई बीटेक और BSc engineering 4 year course from recognise university college in the following engineering discipline. अब यहाँ पर देखो साफ साफ लिखा है 4 ईयर कोर्स के बारे में बोला गया है उन्होंने। ठीक है, अब यहाँ पर अगर आप बात करें बेटा, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉनिक्स वालों की कौन कौन सी, इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन, इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन, है ना, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन ब्रांच चलेगी। मैकेनिकल में तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग, मैकाट्रॉनिक्स या industrial engineering and management. Computer science में तो computer science, computer science engineering, information technology, ये सब चलेंगे। Data science and engineering, artificial intelligence. Electrical की बात करें तो electrical and electrical electronics engineering वाले इसमें एलिजिबल हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर, ठीक है, जो इंपोर्टेंट है आपके पास मेथड ऑफ सिलेक्शन। सबसे पहले आप फॉर्म फिल करेंगे, फॉर्म फिल करने के बाद आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। शॉर्टलिस्टिंग के बाद आपका जो एग्जाम होगा वो होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। ठीक है, जैसे ही आपकी एप्लीकेशन आपकी शॉर्टलिस्ट हो जाएगी, एप्लीकेशन आपकी एक्सेप्ट हो जाएगी, मतलब एक्सेप्ट हो जाना मतलब आपने प्रॉपरली आपने अप्लाई किया, बिल्कुल एलिजिबिलिटी आपकी प्रॉपर है, तो आप उसके लिए मतलब एक तरीके से एक्सेप्टेड हो गई आपके लिए आपकी एप्लीकेशन। आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट का जैसे रिजल्ट आएगा उसके बेस पर आप इंटरव्यू के लिए जाएंगे। फिर इंटरव्यू में आपका जो रहेगा परफॉर्मेंस उसके बेस पर आपका सिलेक्शन होगा, ये यहाँ पर लिखा हुआ है। ठीक है, ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर कि जो आपका रिटन टेस्ट होगा उसमें क्या आएगा। उसमें 85 मार्क्स का पेपर होगा, general aptitude and technical aptitude. General aptitude वही जो आप गेट में पढ़ते हैं लगभग, comprises of general mental ability and aptitude to logical reasoning, analytical comprehension ability, basic numeracy and data interpretation skill and general knowledge, जो बचपन से आप पढ़ते हुए आए होते हैं, हर एग्जाम में लगभग ऑलमोस्ट कॉमन होता है। टेक्निकल में आपका आ गया जो अपना टेक्निकल और प्रोफेशनल आपके पास नॉलेज है उससे रिलेवेंट आपके क्वेश्चंस आएंगे। इसमें मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है आपके पास जनरल ओबीसी वगैरह वालों के लिए वो 30% है, एससी एसटी वालों के लिए 30% है। तो आपका मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स भी बहुत कम है आपके पास। अगर आप 35% मार्क्स लेकर आते हैं तो आप क्वालिफाई हो जाएंगे रिटन टेस्ट में, फिर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। ठीक है, तो आप जितने ये बच्चे कोशिश कर सकते हैं जिनके लिए सूटेबल है वो अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है।
अब देखो यहाँ पर लिखा है the computer based test will be held tentatively in the month of December 2024। तो ये जो महीना आ रहा है दिसंबर का, इसमें ही ये एग्जामिनेशन होने वाला है, आपका ध्यान रखना है इस बात का, ठीक है। पे एंड अलाउंस की बात करें तो यहाँ पर जो सीटीसी मिलेगा आपको वो 12 लाख से 12.5 लाख मिलेगा आपको, ठीक है। तो अगर कोई कैंडिडेट्स मान लो गाजियाबाद जैसी जगह में रहता है या अंबाला या आपके जोधपुर वाली जो इलाका था, इला, एरिया था, वहाँ जाता है मान लो, तो ये अच्छा खासा पेमेंट है आपका। मान लो कोई जोधपुर में रहता है और 12 लाख या 12.5 लाख उसका ये पे स्केल है, तो अच्छा खासा ये हैंडसम अमाउंट ऑफ मनी हो गया 5 साल के लिए। और 5 साल में वो अपना मतलब मैं मान के चलता हूँ वर्क के साथ जो लोग जॉब करना चाहते हैं, सबके अपनी अपनी मतलब कंडीशंस है फैमिली की, तो उनके लिए बहुत बेहतरीन है ये मतलब तरीका है। फिर एप्लीकेशन फीस की बात करें तो वही 472 आपकी फीस है for general, OBC and EWS category के लिए। SC ST candidates and PWD या एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स के लिए आपके पास यहाँ पर कोई फीस अप्लाई करने की जरूरत नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट आराम से फॉर्म भरिए, ठीक है, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं पेमेंट्स को करने के लिए यहाँ पर पूरा प्रोसीजर दिया हुआ है, कैसे पेमेंट्स करेंगे फीस का, हाउ टू अप्लाई के लिए यहाँ पर गिवन है आपके पास कि आपको कैसे अप्लाई करना है। जनरल इंस्ट्रक्शन आपके पास यहाँ पर गिवन है कि क्या क्या जनरल इंस्ट्रक्शन है। अब मैं आपको यहाँ पर डेट की बता देता हूँ कि लास्ट डेट क्या है आपको, क्योंकि एग्जाम का पैटर्न पता चल गया आपको, नंबर ऑफ वैकेंसी पता चल गई, ब्रांच क्या क्या रिक्वायरमेंट है वो देखो। तो अप्लाई करने के लिए ये आपके पास लिंक है। Last date for applying is tenth of December 2024। तो मतलब आप 10 दिसंबर तक आप लास्ट डेट अप्लाई करने का, और एग्जामिनेशन टेंटेटिवली दिसंबर में बोला गया है, तो आप 10 दिसंबर तक तो मान के चलिए कि फॉर्म फिलअप हो रहे होंगे, 10 दिसंबर के बाद ये एग्जाम डेफिनेटली आपका कंडक्ट होगा, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं बेटा, तो examdost का ये प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर देखो ये चेहरे दिख रहे होंगे आपको सारे टीचर्स के, ठीक है। तो यहाँ पर हम सारे टीचर्स मिलके आपको बहुत बेहतरीन गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं और बेहतरीन कंटेंट प्रोवाइड करते हैं for EC and electrical candidates, for GATE and engineering services examination. बाकी हमारे सर हैं, खेमेन सर हैं, अंकित सर हैं, ये एई जेई और आरआरबी के जो Courses हैं उसमें भी इन्वॉल्व हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है, आपके पास ईसी इलेक्ट्रिकल के लिए एक वन स्टॉप सॉल्यूशन हो जाता है examdost. अभी हमारे सारे Courses पर 50% डिस्काउंट चल रहा है, चाहे आप इंडिविजुअल Courses खरीद लें, जैसा कि मेरा एनालॉग सर्किट का कोर्स स्टार्ट होने वाला दिसंबर में, जो बच्चे मान लो मेरे से पहले नहीं पढ़ पाए, अनफॉर्चुनेटली उनको इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाई और वो लाइव पढ़ना चाहते हैं, तो दिसंबर में वो मेरे साथ लाइव जुड़ सकते हैं GATE 2025 के लिए भी और GATE 2026 के लिए भी, ठीक है बात। मान लो 2025 का कोई कैंडिडेट बच्चा ऐसा है जिसका एनालॉग सर्किट थोड़ा वीक रह गया है, वो डेफिनेटली ज्वाइन कर सकता है, क्योंकि उसको लगे कि भाई लास्ट लास्ट में अगर वो 10 मार्क्स ग्रैब कर सकता है from my course, then definitely they should join the course in the December live, और रिकॉर्डेड भी अवेलेबल है। सेम वे में ये मैंने एक एग्जांपल दिया, सेम वे में हर सब्जेक्ट के हमारे पास इंडिविजुअल रिकॉर्डेड Courses अवेलेबल हैं। आप किसी भी टीचर का इंडिविजुअल कोर्स परचेज कर सकते हैं और आप उस सब्जेक्ट में महारत हासिल कर सकते हैं। फुल Courses फॉर GATE 2025, GATE 2026 हमारे पास अवेलेबल है। आप फुल कॉम्प्रहेंसिव डिटेल्ड कोर्स खरीद सकते हैं। साथ ही साथ स्पेसिफिकली अभी GATE 2025 की बात करूं मैं, तो जो लास्ट मोमेंट में आपको रिवीजन की नीड होती है तो हमारे रैंक इंप्रूवमेंट बैच आपके लिए काफी हेल्पफुल हो सकते हैं, बिकॉज रैंक इंप्रूवमेंट बैच में हमने नए क्वेश्चंस कराए होते हैं नए वैरायटी के। तो जो क्या करते हैं क्वेश्चन आपके जो पहले से Courses तैयार हैं आपके पास, या आप बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन में आप सिलेबस को कंप्लीट करना चाहते हैं किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के, तो आप RIB बहुत हेल्प करता है। इसमें नए क्वेश्चन है सारे के सारे। दूसरी बात क्या मिलती है आपको, एक शॉर्ट ड्यूरेशन में आपको सब्जेक्ट को रिवाइज करने का मौका मिलता है। साथ ही साथ इसमें आपको एक तरीके से शॉर्ट नोट्स भी आपको मिल जाते हैं जो टीचर के पॉइंट ऑफ व्यू से बने होते हैं कि क्या क्या इंपॉर्टेंट है और उन्हीं चीज़ों को वहाँ पर डिस्कस किया होता है, उसी से रिलेवेंट क्वेश्चंस किए होते हैं। तो आपको RIB काफ़ी हेल्प कर सकता है और 50% डिस्काउंट चल रहा है अभी, तो आप इस अपॉर्चुनिटी को बिल्कुल भुनाइए, क्योंकि इतने लो कॉस्ट में अगर आपको कोई कोर्स मिल रहा है और लास्ट में अगर वो आपको 10 टू 15 मार्क्स का भी वेटेज दे गया मान लो एक्स्ट्रा कंपेयर टू अदर, तो डेफिनेटली आपकी रैंक जमीन से आसमान तक पहुंच जाएगी। तो thank you very much for watching this video. अब नोटिफिकेशन की बात करें तो ये नोटिफिकेशन उन उन बच्चों तक पहुंच पाए जिनको इसकी वाकई में रिक्वायरमेंट है, वाकई में नीड है। सपोज आपको ये जॉब नहीं भा रही हो लेकिन किसी दूसरे को इसकी नीड हो, तो आप इसको शेयर जरूर करें सो दैट मैक्सिमम स्टूडेंट तक ये वीडियो पहुंच पाए और वो भी इस फॉर्म को फिलअप कर सके। और जैसा कि मैंने बताया था, bharat electronics limited में आपके दो अलग अलग वैकेंसीज निकली हुई हैं। एक फॉर्म 12/11/2024 को रिलीज किया गया और एक 20/11/2024 को रिलीज किया गया है। दोनों में अलग वैकेंसीज हैं आपकी, ठीक है। तो ध्यान रखें इसको, दोनों वीडियोस को आप शेयर करें, बताएं किसी को जिसको नीड है। और मैं बता रहा हूं bharat electronics limited में ये दोनों मिला के काफ़ी अच्छी वैकेंसीज हो जाती हैं। तो ओबियसली उनका मूड है एक ह्यूज अमाउंट ऑफ कैंडिडेट्स को एब्जॉर्ब करने का, but on the basis of fifth, मतलब कि बस टेम्परेरी बेसिस पर कि 5 साल के लिए। बट मैं आपको बता दूं, अगेन मैं बोल रहा हूं, बाद में फिर बच्चे बोलते हैं कि सर हमें तो ये पता ही नहीं पता ही नहीं था, क्योंकि हर ऑर्गेनाइजेशन के अपने खुद के डिसीजन होते हैं। तो अगर आप वहां पर आए और काम किया, हो सकता है उसी बीच में 1 या 2 साल बाद मान लो फुल टाइम की कोई वैकेंसीज निकलती हैं, तो ओबियसली उस केस में आपका वो जो रिलेवेंट एक्सपीरियंस है वो अच्छा खासा काम आता है। तो thank you very much for watching this video, please like and share.